नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
सर क्या नाम है आपका?
अवधेश दास,
अवधेश जी आप कहाँ से आए हैं?
किराड़ी, प्रेमनगर, दिल्ली।
अवधेश जी संत रामपाल जी महाराज से कब जुड़े आप?
मैं 2013 में जुड़ा था।
सर संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
जी सर, करता था। मैं पहले भक्ति जानता तो था नहीं भक्ति क्या होती है, लेकिन जो लोग दिखावा में करते हैं कि शंकर जी को भी पूज लो और गणेश जी को भी, जल लेने के लिए जाते हैं, कांवड़ लेके जाते हैं, वो मैं जाया करता था। तो शंकर जी की मैं पूजा करता था ज़्यादातर, क्योंकि सभी लोग कहते हैं कि शंकर जी से कुछ भी मांग लो सब देते हैं, और या कुछ भी कर लो बर, सब बर्दाश्त करते हैं, इसलिए मैं शंकर जी को ज़्यादा मानता था सर।
सर फिर आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए?
सर जी, मैं संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में, हमारे ससुर जी हैं, वो पहले इसमें जुड़े हुए थे, तो उन्होंने मुझे इनका ज्ञान बताया। तो मैं तो शंकर जी का पूरा भक्त था, शंकर जी के भक्ति में लीन था, तो मैं मानने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि मैं घर से मैं पहले पीछे पढ़ा लिखा भी था, बीए पास किया हुआ था मैंने। उन्होंने ऐसे बताया, दो तीन बार बताया तो मैंने नहीं माना। एक बार क्या हुआ कि हमारे भाई के साले सर्प ने डस लिया और वो ख़त्म हो गया। इनके पहले उसके पापा ख़त्म हो गए, जब वो कमाने के लायक हुआ जब वो ख़त्म हो गया। मैंने सोचा ये क्या है, ये क्या चक्कर है कि मैं एक बार फिर अपने घर पे आया तो मैं घर के गांव के बगल में मंदिर है शंकर जी का, तो मैं मंदिर में गया। वहाँ पे मैंने शंकर जी से पहले हाथ जोड़े, हमने कहा भगवान जी ये कैसे हुआ, पहले उसके पापा ख़त्म हो गए, आर्थिक स्थिति ख़राब हो गई, उसके बाद वो ख़त्म हो गया। तो मैं उसी दरमियान में दिल्ली में यहीं पे रहता, दिल्ली में आया, काम यहीं पे रहता था। तो हमारे ससुर जी वहीं हरियाणा जा रहे थे, तो ये संडे को आए थे। मैंने शनिवार को वहाँ पे अपने कमरे में अंडा बनाए थे जी, और दारू की बोतल भी खाली रखी थी, मैं पी पा के वहीं पर शाम को सो गया। सुबह सुबह ये कालिंद्री से आए थे, सुबह सुबह ही आ गए छः बजे लगभग, छः सात बजे। तो मैं सो रहा था उसी कमरे में अपने। तो वहाँ पे उन्होंने देखा जाके तो इतनी बदबू आ रही थी, क्योंकि वो इन चीज़ों को नहीं पसंद करते थे और मुझे वो अच्छी लग रही थी। तो देखा जाके तो जैसे कमरे में अंदर घुसे तो उसमें घुसते ही थोड़ी देर रहे, तुरंत बाहर निकल गए। फिर हमारी भगतमती बोली ये क्या है, ये इसलिए बदबू आ रही है इसलिए नहीं। फिर उन्होंने कमरा वमरा धोया, साफ किया। तो हमने कहा ये ऐसी क्या बात है, तो मैंने कहा मैं भी देखता हूँ चल के एक बार क्या बात है क्या नहीं। मैं ऐसे ही देखने के लिए केवल सतलोक आश्रम बरवाला चला गया। मैंने वहाँ पे जाके जब देखा तो सारे भगत भगत जी आ जाओ, भगत जी आ जाओ, भगत जी कर रहे थे। तो हमने कहा मैं तो भगत भगत हूँ नहीं, मैं तो ऐसे ही हूँ। गुरु जी का सत्संग हो रहा था, सत्संग आने लगा, सत्संग सुना मैंने। तो हमारे दिमाग में कुछ थोड़ी सी अंदर की वो जागी कि ये क्या बता रहे हैं। जब उन्होंने कहा कि शंकर जी के ऊपर भी कोई है और माता जी के ऊपर भी है और इनसे बड़ी शक्ति है कोई, तो हमने कहा शंकर जी से मैं इनकी पूजा करता हूँ तो वो उसकी मृत्यु हो गई, इसकी हो गई, और ये ये गुरु जी ऐसे बता रहे हैं कि अगर जो भगवान जी की पूजा करोगे, भक्ति करोगे तो आपकी अकाल मृत्यु नहीं होगी। तो हमने कहा चलो मैं भी देख लेता हूँ। मैंने वहाँ पे जाके उनसे बोला अपने ससुर जी से, हमने कहा मुझे भी नाम दीक्षा लेनी है, दिला दो। संत रामपाल जी महाराज जी से मैंने नाम दीक्षा ले ली।
सर, हमने सुना है कि जो भी श्रद्धालु संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेते हैं उनको बहुत सारे लाभ प्राप्त होते हैं, तो क्या आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ? संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको भी कोई लाभ प्राप्त हुई?
जी सर, लाभ की बात करूँ तो पहले हमारे सुख इतने थे, पिछले जन्म के पुण्य इतने थे कि मुझे कोई दुख था ही नहीं लगभग में। सर जी, जब मैंने नाम दीक्षा नहीं ली थी संत रामपाल जी महाराज जी से, उससे पहले मैं यहाँ पे दिल्ली में काम करता था और मैं सिगरेट पीता था। सिगरेट के साथ साथ मैं भांग की गोला आता है, भांग, वो खाता था हर रोज़ शाम शाम को, और दारू भी पीता था। और लेकिन भांग का नशा मुझसे छूटने वाला नहीं था, मैं उसको बिना खाए हुए रह ही नहीं सकता था। ऐसे करते करते मैंने जब नाम दीक्षा ली गुरु जी संत रामपाल जी महाराज जी से, तो ये सारे विकार ऑटोमेटिक ही सब छूट गए। मैं अपने गांव से बाइक से जा, जा रहा था बाहर रोड पे, तो हमारे पीछे एक हमारा दोस्त बैठा हुआ था, आमने सामने से टक्कर हो गई बाइक की, वो जो हमारा दोस्त बैठा हुआ था वो ऑन स्पॉट वहीं पे ख़त्म हो गया। मैं हॉस्पिटल में गया तो हॉस्पिटल में पहले कानपुर इलाज हुआ, फिर दिल्ली हुआ, हमारे आँखों का इलाज हुआ दिल्ली में। लेकिन क्या इलाज तो हो गया, लेकिन उसमें क्या था कि मैं एक चेहरा को डबल देखता था, मुझे दो बार दो जगह देखता था एक एक। तो मैं एक जब संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में गया, हमने कहा चलो ये भी अपनी भी सभी प्रार्थना लगा रहे मिल, मिलने के बाद तो मैं भी लगा लेता हूँ अपनी। तो मैंने जब प्रार्थना लगाई अपनी गुरु जी से, हमने कहा गुरु जी आप मुझे दो दिख रहे हो, हमारा एक्सीडेंट हो गया, चेहरा ये दो शकल नज़र आ रही हैं। तो गुरु जी ने आशीर्वाद दिया, करे आप भक्ति करो परमात्मा दया करेंगे। तो मैं करता रहा करता रहा, कुछ दिन बाद धीरे धीरे हमारे हर चीज़ जो पहले डबल दिख रही तो वो सब एक ही दिखने लग गया। पहले मैं यहाँ पे दिल्ली में प्राइवेट नौकरी करता था दूसरे की, तो जब से मैं परमात्मा की शरण में गया, परमात्मा ने ऐसी दया करी कि हमारी खुद की फैक्ट्री लगवा दी जुराब की। पहले दस दस हज़ार रुपये आठ हज़ार रुपये कमाता था, लेकिन अब आर्थिक स्थिति ऐसी है कि हमारी जो फैक्ट्री लगी हुई है उसमें मैं तीस हज़ार रुपये चालीस हज़ार रुपये परमात्मा की दया से बचा लेता हूँ। मैं चार भाइयों में सबसे छोटा हूँ और हमारे तीन भाइयों के सबके लड़की लड़की हैं। मुझे विश्वास हो गया जो मैं कहूँगा वही परमात्मा करते हैं। संत रामपाल जी से मैंने प्रार्थना लगवाई कि गुरुजी मुझे इस भगत को केवल एक बेटा दे देना पहले, तो गुरुजी ने आशीर्वाद दिया कि परमात्मा दया करेंगे। उससे पहले मैंने अपने गांव में बोल रखा था सभी से, गांव में रिश्तेदारों में, कि ये जो लड़कियों का चलन है ये हम इसको चेंज कर देंगे, इसको बदल देंगे।
तो बोले कैसे, क्योंकि उन्होंने पहले पंडितों को भी हाथ अपने हाथ वाथ दिखवा रखे थे, तो वो वहाँ पे बोले कि नहीं, इनका इनके लड़की लड़की होंगी या इस घर में लड़का नहीं होगा। हमने कहा हम इस पंडित जी के वचन को और इन इस रीत को सब चेंज कर देंगे। तो वो, वो सब हंसने लगे, यार ये कैसे होगा, ये है वो। मैंने गुरु जी संत रामपाल जी से प्रार्थना लगवाई गुरु, और रामपाल जी महाराज जी ने बोला कि भक्ति करो और परमात्मा दया करेंगे, और ऐसा ही हुआ। जब नौ महीने के बाद भगतमती के बच्चा हुआ तो लड़का ही हुआ, और जब लड़का हुआ तो मैंने जा जा के सबके सामने सबको कह दिया, देख लो अब मैं जो कह रहा था वही हुआ। आज संत रामपाल जी महाराज ने हमारे ऊपर दया करी है, और ये अगर जो इनकी शरण में और आप भी आप भी रहोगे तो आपके ऊपर भी दया होगी, और ये रामपाल जी महाराज परमात्मा और ये कुछ भी कर सकते हैं।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको लाभ ही लाभ मिले, तो जो दर्शक आज आपको देख रहे हैं आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी, मैं संदेश देने लायक तो नहीं हूँ जी, मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना ही कर सकता हूँ। जो हमारे भाई बहन देख रहे हैं आज मुझे, वो भी संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लें, और जो ये लाभ मुझे मिले हैं इससे कहीं ज़्यादा लाभ उनको मिलेंगे।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने के लिए जो चैनलों पर सत्संग आ रहा है, उस सत्संग के नीचे जो पट्टी चलती है उसमें नंबर लिखे होते हैं आश्रम के, उन नंबर पर कॉल करें। जहां आश्रम नज़दीक होगा आपके पास में, वहां का एड्रेस आपको दे देंगे और वहां पे जाके आप नाम दीक्षा ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर कहीं कोई संत रामपाल जी महाराज जी के द्वारा लिखित पुस्तकें जैसे ज्ञान गंगा है, गीता तेरा ज्ञान अमृत है, जीने की राह है, अंधश्रद्धा भक्ति, ये पुस्तकें अगर कोई उनका अनुयायी बांट रहा हो, दे रहा हो तो वो ज़रूर लें, और उसमें उसके पीछे भी आश्रम के नंबर लिखे हुए हैं।
धन्यवाद सर।
जी सर, धन्यवाद जी।